So hello my dear friends, एक बार फिर से आपको अपने चैनल Target Gurukul में स्वागत है। फ्रेंड्स 22 मई यानी 22 मई का जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं, जो कि आपके BA, B.COM, BSc, LLB, BA LLB किसी भी कोर्स में आप लोग एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो ये आप लोग की जो आपकी प्रवेश परीक्षा वाली क्लास है, ये लेक्चर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। आपको पहले भी मैं बोलता हूँ, जो भी Current Affairs की क्लास आती है उसके लिए एक बाई पेन एंड नोटबुक लेके बैठा करें। जो भी क्वेश्चंस हम बताते हैं क्वेश्चंस को अच्छे से नोट करें, उसको एनालिसिस करें और हम एक क्वेश्चन बताते हैं उससे आप तीन चार क्वेश्चन बनाने की कोशिश करें, ठीक है। क्योंकि एंट्रेंस एग्जाम में आपको क्वेश्चंस जो होते हैं क्वेश्चन से क्वेश्चन बनते हैं, जो कि आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा अगर आप सारे लेक्चर्स को ध्यान से सुनते हो तो, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप वीडियो पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को जरूर लाइक करना, जिससे कि हमारा मोटिवेशन आगे बढ़ता है और आप लोग के डेली Current Affairs जो होंगे हम इसी तरह आपको देते रहेंगे, ठीक है। सो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन होगा, मधुमक्खी दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है, और कब ये प्रारंभ किया गया। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन आप लोग को मैं फिर पढ़ देता हूँ, आप लोग दो से तीन बार पढ़ेंगे ऑटोमेटिक आपके जो क्वेश्चन होंगे आपके माइंड में सेट हो जाएंगे। मधुमक्खी दिवस आप लोग को कब मनाया जाता है, क्वेश्चन आपका आएगा तो 20 मई। अब देखिए इससे कितने क्वेश्चन बन सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग को यहाँ पे क्लियर है कि मधुमक्खी दिवस 2018 से इसका प्रारंभ हुआ था, यानी 2018 में पहली बार मधुमक्खी दिवस मनाया गया था। और मधुमक्खी जो पालन होता है उसको क्या कहते हैं, जैसे आप लोगों को पता है कृषि का जो उसके लिए एग्रीकल्चर बोलते हैं, उसी तरह फ्रेंड्स जो आप लोग का मधुमक्खी पालन है उसे बोलते हैं एपीकल्चर। एपीकल्चर मधुमक्खी पालन को कहते हैं। आपको क्वेश्चन यहाँ पर भी आएगा मधुमक्खी पालन को क्या कहते हैं, तो आप जाहिर सी बात है आप लोग आंसर क्या होगा आपका एपीकल्चर, ठीक है। एक क्वेश्चन से आप लोगों ने तीन चार क्वेश्चन बनाए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं। यहाँ पर क्लियर लिखा गया है कि 1 नवंबर 2022 को कौन सा राज्य देश में पहली बार सरकारी स्वामित्व वाला ओवर दी टॉप OTT मंच ओ सी स्पेस प्रारंभ करने जा रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पहले बता दें कि यहाँ पर जो आप लोग इंटरनेट से चलने वाली फिल्म ये पहली बार बनने जा रहा है। यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा राज्य ऐसा है जहाँ की सरकार पहली बार इंटरनेट से चलने वाली फिल्म सीरियल को सी स्पेस कर रहे हैं। आपको यहाँ पर देखिए दो तीन क्वेश्चन मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। पहले क्वेश्चन को देखिए यहाँ पे क्लियर लिखा गया है कि सी स्पेस, आपके माइंड में आ रहा होगा सी स्पेस प्रारंभ होने जा रहा है, सी स्पेस है क्या? तो फ्रेंड्स इंटरनेट से चलने वाली फिल्म को हम क्या बोलते हैं, सी स्पेस कहते हैं, ठीक है। यानी कि जो हम लोग पहले जो सीरियल्स देखते थे, जो कि आप लोग डीडी नेशनल पे या अन्य आप लोग टीवी चैनल पे देखते थे, जो कि आप लोग के टीवी ऑन करते विदाउट इंटरनेट आपके सीरियल ऑन हो जाते थे। वैसे जो फिल्म जो सीरियल होगी अब जो बनने जा रही, जो आपके केरल राज्य में प्रारंभ होगी पहली बार, वो आप लोग का यहाँ पे सी स्पेस प्रारंभ होगा, जो कि 1 नवंबर 2022 से इसको पहली बार स्वामित्व में लिया जा रहा है, ठीक है। इसको शॉर्ट में बोलते हैं OTT, यानी कि ओवर द टॉप, ठीक है। ये क्लियर हुआ आप लोग का। दोनों क्वेश्चन, दो क्वेश्चन से आप लोग टोटल तीन चार क्वेश्चन बनाए और इस क्वेश्चन को एक बार कॉपी पेन पे नोट कर लेना, जिससे कि आपके मन में जो कन्फ्यूजन रहे वो क्लियर हो जाए। आप एक महीने दो महीने बाद भी रिवीजन करो तो ये क्वेश्चन आप लोग को याद हो जाएंगे, ठीक है। एक बार आप देखे रहोगे तो यहाँ पर देखिए मई 2022 में किस दक्षिण एशिया क्षेत्र देश ने अपने आप को दिवालिया घोषित कर दिया, यानी कि फ्रेंड्स यहाँ पर क्लियर है कि आप लोगों को क्लियर है कि आप लोग काफ़ी दिन से यानी कि एक दो महीने से आप लोग नोटिस कर रहे हो काफ़ी न्यूज़ में और जो Current Affairs में रह रहा है जो देश श्रीलंका, श्रीलंका ने अपने आप को दिवालिया घोषित कर चुका है। यानी कि यहाँ पर आप आप लोगों को बता दें कि वर्तमान में श्रीलंका के प्रधानमंत्री निरेल विक्रम सिंह है। यहाँ पर देखिए श्रीलंका के बारे में आपको जानना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि श्रीलंका इसमें टॉप का Current Affairs बना हुआ है, ठीक है। और इसमें बता दें कि आपको एक दो महीने में एग्जाम भी आपके हैं, तो श्रीलंका के जो आप लोग के प्रधानमंत्री हैं, यहाँ पर कर्ज कितना है और यहाँ पर इसकी मुद्रा क्या है, ये सभी चीज़ें आप लोग को समझना बहुत ही ज़रूरी है। तो आप लोग यहाँ पर देख लीजिए जो इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुछ इंपॉर्टेंट हेडलाइन आप लोग के लिए यहाँ पे ला दिए हैं। आप लोग परेशान मत होना, जो ये क्वेश्चंस होंगे पीडीएफ फॉर्म में आपको हम TELEGRAM पे प्रोवाइड कर देंगे, जाके वहाँ से डाउनलोड कर लेना और एक बार अच्छे से सभी क्वेश्चंस को देखना, जिससे कोई भी कन्फ्यूजन आपके मन में न रहे, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको बता दें कि वर्तमान में श्रीलंका पर सात करोड़ अस्सी लाख कर्ज है, यानी कि फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए वर्तमान में श्रीलंका पे कर्ज कितना, तो सात करोड़ अस्सी लाख का कर्ज है। यहाँ पर फ्रेंड्स एक चीज़ और आप लोग देख लीजिए कि श्रीलंका के पास वर्तमान में ना खुद की मुद्रा और ना ही विदेशी मुद्रा डॉलर है, यानी कि उनके पास ना खुद की यानी कि अपने देश की मुद्रा भी नहीं है, मुद्रा भंडार वो भी पूरा खाली हो चुका है, और जो विदेशी मुद्रा भंडार डॉलर होता है वो उनके पास भी जीरो है। इस वजह से वहाँ पे जो दिवालिया घोषित कर दिए, यानी कि वहाँ पर आप लोग को इस समय लाइट, बिजली, पेट्रोल, डीजल कुछ भी आपको वहाँ पर नहीं मिलेगा, वो पूरी तरह दिवालिया हो चुके हैं। अब देखिए आगे जो यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप होंगे, कौन से देश इसके सपोर्ट में आते हैं, वो सारे Current Affairs होंगे। तो आपको प्लीज़ इस चैनल बने रहिए, मैं सारे Current Affairs को डेली आपको कराता रहूँगा। यहाँ फ्रेंड्स एक चीज़ और आप देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्थ को ध्यान से देखिए, उसके बाद आपको कुछ जो सटीक इन्फॉर्मेशन है आपको देंगे। यहाँ पर देखिए 19 मई 2022 को महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियन में स्वर्ण पदक हासिल करने वाली पांचवीं भारतीय महिला मुक्केबाज कौन बन गई। यानी फ्रेंड देखिए जो भी आप लोग स्पोर्ट और इवेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है उसको आप खास करके इंपॉर्टेंट करके नोट कर लेना, ठीक है। जो इधर आप लोग ओलंपिक्स हो रहे हैं या फिर जो यहाँ पर आप लोग के चैंपियनशिप हो रहे हैं, ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा निहत नरीज। ये जो कहाँ के रहने वाली हैं फ्रेंड्स, ये तेलंगाना के रहने वाली हैं। इन्होंने क्या किया तो 19 मई 2022 को महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियन स्वर्ण पदक जीता, जो कि एक भारतीय है, ठीक है। इनका नाम है निकहत जरीन। ये नाम आप लोग याद रखना, ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है, ठीक है। जहाँ भी दिखे आप लोग ट्रिक कर देना, ठीक है। और आप बता दें एक चीज़ और, इससे क्या क्वेश्चन बन सकता है, बारहवीं संस्करण महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियन 2022 का आयोजन इस्तांबुल तुर्की में हुआ था, यानी कि इसका आयोजन कहाँ हुआ था, तुर्की में हुआ था। और फ्रेंड्स इसको कौन जीता, तो जो भारतीय महिला थी उनका नाम क्या था, तो निकहत यहाँ पर जरीन तेलंगाना के रहने वाली थी। फ्रेंड्स इस प्रतियोगिता में उपविजेता जीत पोंग यानी थाईलैंड की रहने वाली थी और सर्वाधिक महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियन छः बार एस सी मीराकाम जो भारत द्वारा जीत गई हैं, ठीक है। अब जो ये इंपॉर्टेंट नोट है इसको आप लोग अच्छे से नोट कर लेना अपने कॉपी पे, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर देखिए क्लियर है क्या है, बार उन्नीस मई उन्नीस मई 2022 को किस राज्य सरकार की घर घर राशन वितरण योजना मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना को हाई कोर्ट ने रद्द कर दिया? तो दिल्ली। अब बता दें इसके बारे में थोड़ा सा कि क्यों ये रद्द कर दिया गया। तो फ्रेंड्स इसके बारे में आपको जानना बेहद ही ज़रूरी है क्योंकि इससे भी आपको क्वेश्चंस बन सकते हैं। और अब ये जो Current Affairs होती है ये आपकी निजी लाइफ में भी आपको इसके लिए इसके लिए जानना क्या आपके देश विदेश आपके आस पड़ोस में हो रहा है, क्या घटनाएँ हैं, आपको जाननी चाहिए, ठीक है। दिल्ली सरकार ने 25 मार्च 2021 को मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना प्रारंभ की थी, ठीक है। इतना समझ में आया। ये रद्द क्यों किएगा मैं ये बता रहा हूँ। खाद्य और उपभोक्ता मंत्रालय ने इस योजना पर आपत्ति दर्ज की। क्यों आपत्ति दर्ज की आगे देखिए। मंत्रालय ने कहा कि इस योजना में मुख्यमंत्री शब्द नहीं आना चाहिए क्योंकि यह राशन जो आपका वितरण है यह सरकार के खाद्य और उपभोक्ता मंत्रालय द्वारा दिया जा रहा है। दिल्ली सरकार इसको घर घर जाकर मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना नाम देकर राशन वितरण कर रही है। इसी टकराव में मामला हाईकोर्ट में पहुंच गया, जिस पर दिल्ली हाईकोर्ट ने इस पर रोक लगा दी। समझ गए आप लोग क्यों आप लोग का रोक लगा। इसमें जो मुख्यमंत्री शब्द है ना, पूरी झगड़ा की जड़ यही है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोगों ने उम्मीद करते हैं आप लोग समझ चुके होंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए इंपॉर्टेंट आपको बता दें, मई 2022 में किस देश ने पंद्रहवीं विश्व वानिकी कांग्रेस की मेजबानी किसने की थी? तो फ्रेंड दक्षिण कोरिया। एक बार क्वेश्चन को फिर से ध्यान से देखिए, मई 2022 में किस देश ने पंद्रहवीं विश्व वानिकी कांग्रेस की मेजबानी किसने की? दक्षिण कोरिया। इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं हम, ठीक है। विश्व वानिकी कांग्रेस छः वर्ष में एक बार आयोजित होती है, ठीक है, तथा इसको सियोल घोषणा पत्र नाम दिया गया है, ठीक है। क्या नाम दिया गया है? सियोल घोषणा पत्र नाम दिया गया है। ये कब होती है? ये वर छः वर्ष में एक बार होती है, ठीक है। इस बार किसने इसकी मेजबानी की थी? दक्षिण कोरिया ने की थी, ठीक है। इतना समझ में आया। और ये पंद्रहवीं वानिकी कांग्रेस की मेजबानी थी और कब की गई? मई 2022 में। इतना क्लियर हुआ। अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, इंपॉर्टेंट क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट बोलेंगे इसको। मई 2022 में भारत के पहले निजी तौर पर, एक बार फिर क्वेश्चन देखिए, मई 2022 में भारत के पहले निजी तौर पर निर्मित रॉकेट विक्रम एक के तीसरे चरण का सफल परीक्षण किया गया, इसका क्या नाम दिया गया? यानी कि एक बार आप लोग को देखिए कि रॉकेट विक्रम वन के तीसरे चरण का सफल परीक्षण का नाम क्या दिया गया? फ्रेंड्स कलाम हंड्रेड, यानी कि आप लोग पता है एपीजे अब्दुल कलाम के नाम से इसको नाम रखा गया कलाम हंड्रेड, ठीक है, जो कि रॉकेट विक्रम वन के तीसरे चरण का सफल परीक्षण किया गया, इसका नाम कलाम हंड्रेड रखा गया, ठीक है। ये क्लियर हुआ आपका। हाल ही में किस राज्य में मुख्यमंत्री ने अपनी सरकार के पहले जनसंवाद लोक मिलनी कार्यक्रम का शुभारंभ किया? तो फ्रेंड पंजाब। पंजाब सरकार ने क्या शुरू किया, एक बार फिर से देखिए, पंजाब सरकार ने पहले जन संवाद लोक मिलनी कार्यक्रम का शुभारंभ किया, ठीक है। जन संवाद के लिए वो क्या नाम दिया गया? लोक मिलनी, जो कि किस राज्य सरकार ने किया? पंजाब। जनता की शिकायतों का एक मंच पर समाधान मिलना, यानी कि इसका उद्देश्य क्या है कि जनता के द्वारा उनकी जो प्रॉब्लम है उसको सुनना और उस पर समाधान को निकालना। इस मंच को नाम किया गया लोक मिलनी मंच का नाम दिया गया। किसने शुरू किया? पंजाब सरकार ने शुरू किया है, ठीक है। इतना समझ में आया। यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि हाल ही में किस देश ने अपने यहाँ स्थित अफगानिस्तान के दूतावास और वाणिज्य दूतावासों को अपने नियंत्रण में लिया है? यानी कि हाल ही में किस देश ने अपने यहाँ स्थित अफगानिस्तान के दूतावास और वाणिज्य दूतावासों को अपने नियंत्रण में कर लिया है? तो फ्रेंड्स अमेरिका, ठीक है। अमेरिका ने क्या किया है? तो फ्रेंड्स अफगानिस्तान के दूतावास और वाणिज्य दूतावासों को अपने नियंत्रण में ले लिया है, ठीक है। इतना क्लियर हुआ। यहाँ पर देखिए एक चीज़ और अब बता दें कि सुर्खियों में रहा सिरपुरक जांच कमीशन किससे संबंधित है? सुर्खियों में रहा सिरपुरक जांच कमीशन किससे संबंधित है? दिशा रेप एनकाउंटर केस से संबंधित है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग याद रखना। सत्रह मई 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहला, यहाँ पर बता दें कि 5G टेस्ट बैंड का शुभारंभ किया है। यह परियोजना किस संस्था ने नेतृत्व में विकसित की गई? तो फ्रेंड्स आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास ने आप लोग बता दें कि इसका पूरा नेतृत्व किया है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 5G टेस्ट बैंड 17 मई को किया गया। फ्रेंड्स आप लोग को बता दें इसका उद्देश्य क्या है? तो 5G की टेस्टिंग करना, यानी कि उसका उद्देश्य मेन था कि 5G की टेस्टिंग करना, जो कि 17 मई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शुभ हाथों द्वारा इसकी टेस्टिंग आईआईटी मद्रास के नेतृत्व में इसका किया गया, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोग के लिए था, ये क्वेश्चंस आप लोग के एंट्रेंस एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है, ठीक है। आप लोग बता दें इसकी लागत कितना है? तो 220 करोड़ इसकी लागत आई है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप लोग इसको एकदम से याद रखना, इसको नोट कर लेना और आगे की जो करंट अफेयर्स होगी आपको डेली मिलती रहेगी, ठीक है। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना डेली करंट अफेयर्स के लिए, ठीक है। थैंक यू फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।